ये एक्सपायरी स्पेशल वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन का jackpot ट्रेड कैसे आइडेंटिफाई करना है, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है और कल के दिन bank nifty और nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है as per the price action and as per the option chain analysis. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो bank nifty का स्पॉट का 15 मिनट का चार्ट है। अगर आप देखोगे तो मार्केट ने कंप्लीटली रेंज बाउंड मोमेंटम आज के दिन दिखाया हुआ है और हमारे लिए मार्केट का एक बहुत ही बढ़िया प्राइस एक्शन का सेटअप यहाँ पर बन के आ रहा है। अगर कल के दिन मार्केट फ्लैट ओपन होता है और ऊपर की साइड में ये 35,050 के लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो बहुत ही बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम हम लोगों को दिखाई दे सकता है। उस केस में हम लोग 35,000 का जो कॉल है वो 35,000 के कॉल को बाय कर सकते हैं। मात्र 50 से 60 रुपए का आपका स्टॉप लॉस रहेगा और ऊपर की साइड में अपना टारगेट जो रहेगा वो टारगेट 35,230 के लेवल तक का रह सकता है। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो फ्लैट ओपन होने के बजाय डायरेक्टली गैप अप ओपन होता है इस लेवल के करीब, तो यहाँ से मार्केट नीचे आने की हाई प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि पहले इसी मोमेंटम से मार्केट में एक डाउनफॉल चालू हुआ था। यहाँ पर जो लोगों ने शॉर्ट सेल का पोजीशन बनाया रहेगा उनको अच्छा खासा मुनाफा मिला रहेगा, तो वो दोबारा लोग यहाँ पर एक्टिव हो सकते हैं। तो इसकी वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, ये केस में 35,300 का जो पुट है वो 35,300 के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं और नीचे की साइड में हमारा टारगेट आज का क्लोजिंग प्राइस जो रहेगा वहां पर रहेगा। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो गैप डाउन ओपन होके साढ़े बारह बजे के बाद ये नीचे वाले लेवल को ब्रेक करता है 34,687 को, तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, 34,700 का जो पुट है वो 34,700 के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। नीचे की साइड में हमारा पहला टारगेट यहाँ पर जो हैमर पैटर्न बना हुआ है वो हैमर पैटर्न का पहला टारगेट रहेगा, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर एक सपोर्ट का जोन बनाया हुआ है। अगर कल के दिन के लिए हमें मोमेंटम जो देखना है वो मोमेंटम हमें किस हिसाब से देखना है, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट ने पहले एक ट्रेंडी फेज दिखाया हुआ है और फिर उसके बाद मार्केट एक रेंज बाउंड फेज में चला गया है। रेंज बाउंड फेज में अगर आप देखोगे तो मार्केट ने हायर लोज बनाया हुआ है, मतलब मार्केट का जो बायस है वो पॉजिटिव इंडिकेट कर रहा है। अभी ये 35,000 के करीब जितने भी लोगों ने कॉल राइट किया रहेगा वो सब कॉल राइटर ट्रैप होने की हाई प्रोबेबिलिटी है। अभी इसको कैसे समझना है, तो इसको हमें ऑप्शन चेन के डेटा के साथ समझना पड़ेगा। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है 23 December के वीकली एक्सपायरी वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैं LIVE MARKET में वीडियो बना रहा हूँ, रेट आपको चेंज होते हुए दिख रहे हैं। तो ये 35,000 का जो स्ट्राइक प्राइस है वहाँ पे 22 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है कॉल की साइड में, और अभी मार्केट फिलहाल उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। कल के दिन मार्केट जो है वो पैंतीस हजार के लेवल के करीब ओपन हो जाता है, फ्लैट या थोड़ा सा अप डाउन नीचे, और फिर उसके बाद अगर मार्केट अपसाइड का मोमेंटम करना चालू कर देता है तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने कॉल राइट किया रहेगा वो सब राइटर लोग ट्रैप हो जाएंगे और उनके ट्रैप होने के कारण हम लोगों को शॉर्ट कवरिंग का एक बढ़िया अपसाइड का रैली मॉर्निंग सेशन में दिखाई दे सकता है। तो इसके लिए हमें तैयार रहना है। मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा कि ऑप्शन चेन के हिसाब से क्या लगता है। ये फ्री वाले चैनल में nifty bank nifty ऑप्शन के फ्री के इंट्राडे के सिग्नल देता हूँ। ये फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, जहाँ पे एक लाख चौहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं और यही एकमात्र मेरा ऑफिशियल चैनल है। अभी देख लेते हैं कि मार्केट में nifty का प्राइस एक्शन हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। अभी आपके सामने मैंने nifty का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। ये nifty के स्पॉट के चार्ट में अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक बढ़िया मोमेंटम देने के बाद एक रिट्रेसमेंट दिया और फिर उसके बाद आज के दिन मार्केट ने कंसोलिडेट होकर एक इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक कर दिया है। तो nifty जो है वो कंपैरेटिवली bank nifty से ज़्यादा बुलिश लग रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने कल के वीडियो में भी आपको यहाँ पर बता के रखा हुआ था कि मार्केट ये गैप फिल करने के लिए दोबारा आ सकता है और यहाँ पर हम लोगों के लिए तैयार रहना है। कल के दिन मार्केट अगर गैप डाउन ओपन होके इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो यहाँ पे दोबारा मार्केट अपसाइड जाने की प्रोबेबिलिटी है। लेकिन इमीडिएट मैं यहाँ पर कॉल बाय प्रेफर नहीं करूँगा, क्योंकि जिस तरीके का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर मुझे मिलना चाहिए था शॉर्ट कवरिंग के लिए, फिलहाल अभी वो नहीं मिल रहा है। तो मैं सवा नौ बजे के बाद मार्केट में थोड़ा वेट करूँगा, देख लूँगा कि किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट बन रहा है और फिर मैं आपको फ्री वाले चैनल में अपडेट कर दूंगा। अभी देख लेते हैं कि नीचे की साइड में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है। कल के दिन मार्केट यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करके फिर इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो यहाँ पे बढ़िया हमें सेल का पोजीशन मिल जाएगा। तो उस केस में हम लोग पुट बाय कर सकते हैं। तो ये पुट कौन से स्ट्राइक प्राइस का बाय करना है, तो यहाँ पे कल के दिन मार्केट ऊपर जाके फिर नीचे कौन से लेवल तक आता है इसके ऊपर ये डिपेंड रहेगा। अभी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। आपके सामने मैंने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है तेईस December के वीकली एक्सपायरी वाला। अगर आप ऊपर की साइड में देखोगे तो तगड़ा कॉल राइटिंग हो चुका है। ये इंडिकेट करता है कि मार्केट में इमीडिएटली आप लोगों को रेजिस्टेंस भी मिल जाएगा। मैंने जो आपको बोला था कि अभी मैं कॉल इमीडिएट बाय करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं हूँ, उसके पीछे का रीज़न एक ही है कि यहाँ पर मार्केट में तगड़ा पोजीशन शॉर्ट का क्रिएट हो चुका है। तो इसके लिए मैं थोड़ा वेट करूंगा और कल सवा नौ बजे के बाद मैं क्या देखूंगा, मैं ये change in the open interest का कॉलम देखूंगा। अगर मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ से लोग एग्जिट हो रहे हैं तो उसका इंटरप्रिटेशन ये होता है कि यहाँ पे ऊपर की साइड का जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस वीक होते जा रहा है। ये पॉइंट आपके डायरी में नोट डाउन करके रखिए।
जब ये change in the open interest के कॉलम में यहाँ पर लोग एग्जिट होते हुए दिख रहे हैं तो वो जो रेजिस्टेंस लेवल है वो वीक हो जाता है और यहाँ पर अगर लोग ऐड हो रहे हैं तो इसका मतलब ये जो रेजिस्टेंस लेवल है ये स्ट्रांग हो जाता है। ये एजुकेशनल वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए। नीचे की साइड में अगर हम लोग देखते हैं तो ये 16,800 का जो लेवल है जहाँ पे बावन लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बन चुका है, उसमें से 29 लाख शेयर्स आज ही के दिन ऐड हुए हैं। और बाद में जब मार्केट 900 के ऊपर चलना चालू हो गया तो यहाँ पर 28 लाख शेयर्स ऐड हो चुके हैं। मतलब कंपैरेटिवली यहाँ पर तेजी के पोजीशन ज़्यादा बन चुके हैं, लेकिन ये तेजी के पोजीशन ज़्यादा बनने के बावजूद भी मार्केट को अगर ऊपर जाना है तो ऊपर की साइड में मार्केट को जो भी रेजिस्टेंस आते हैं वो resistance side by side weak होना भी बहुत ज़रूरी है। नहीं तो नीचे वाले लेवल पर अगर तेजी के पोजीशन बन भी गए लेकिन ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस अगर स्ट्रांग रहता है तो मार्केट नो डाउट कंसोलिडेशन की जोन में चला जाएगा, अप साइड का बढ़िया वन साइडेड मोमेंटम नहीं दिखा सकता। तो ये पॉइंट को आप नोट डाउन कीजिए और कल से इसको LIVE MARKET में ऑब्जर्व करना चालू कीजिए, तो उससे क्या हो जाएगा, आपका प्राइस एक्शन के साथ ऑप्शन चेन का बहुत बढ़िया एनालिसिस हो जाएगा। अभी आज के दिन जितना भी मार्केट रेंज बाउंड फेज में चला गया था तो यहाँ पे कॉल के और पुट का हेवी राइटिंग यहाँ पर आपको दिखाई देगा। कल अगर आप एफ आई आई का डेटा देखोगे तो आप में उसमें क्लियर कट इंडिकेशन मिल जाएगा। सात बजे के बाद एन एस ई इंडिया के वेबसाइट के ऊपर एफ आई आई का डेटा मिल जाता है। आप आज सात बजे के बाद देख लेना जाके, आपको दिखाई देगा कि ये change in the open interest के साथ साथ जब एफ आई आई का डेटा क्लब करोगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे जो क्वांटिटी वाइज डेटा है वो क्वांटिटी वाइज डेटा आज का मतलब बाईस December का एकदम हेवी आ जाएगा। तो ये हम लोगों को आइडेंटिफाई करना है कि कहाँ पर किस तरीके का पोजीशन बन रहा है। अभी प्राइस एक्शन के हिसाब से मार्केट अगर कंटिन्यूअसली अपसाइड नहीं दिखा सकता तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पिछले चार कैंडल से मार्केट ने एक अपसाइड का मोमेंटम दिखाया हुआ है। तो जो लोगों ने नीचे के रेट पर बाय किया रहेगा, कल के दिन मार्केट अगर गैप अप के साथ खुल जाता है तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आके मार्केट दोबारा नीचे आ सकता है। मेरे लिए बेस्ट गैप अप लेवल कौन सा रहेगा, तो ऊपर की साइड ने मार्केट में जो ये रेजिस्टेंस यहाँ पर बनाया हुआ है ये सत्रह हज़ार सौ के करीब का जो लेवल रहेगा, ये सत्रह हज़ार सौ के करीब का लेवल प्रॉफिट बुकिंग के लिए बेस्ट लेवल रहेगा। यहाँ से मार्केट नीचे आने की, रिवर्स लेने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए। फ्री सिग्नल के लिए अपने Telegram Channel को सब्सक्राइब कीजिए और मोर एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए इस YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो जैसे मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.